गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं रेस्टेंट के बारे में। आपको इमेज से ही मालूम पड़ रहा होगा कि एक छोटा सा बच्चा है और बच्चे बंदर होते हैं जो शरारती करते हैं। जैसे कहीं पे भी मान लीजिए फेस पे कोई भी स्टिच से टांके लगे हुए हैं या कुछ इस प्रकार से रेसेज हुए हैं, उसको नोचने का काम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से एक प्रोटेक्शन के लिए, बॉडी के प्रोटेक्शन के लिए क्या करते हैं, रेस्टेंट का उपयोग करते हैं और रेस्टेंट को बोलते हैं बंधन, बंधक, बाँध के रखना। तो आज के इस टॉपिक के अंदर पढ़ने वाले हैं रेस्टेंट के बारे में। ठीक है बच्चों, तो हेडिंग डालिएगा, सबसे पहले हेडिंग डालिएगा रेस्टेंट। यही है बच्चों रेस्टेंट। देखिएगा रेस्टेंट के बारे में आपको दिख रहा है रेस्टेंट, जिसके अंदर बंधन, बंधन बोलते हैं बच्चों इसको, हिंदी में बंधक नहीं बंधन। देख लीजिएगा रेस्टेंट है। आज पढ़ेंगे रेस्टेंट क्या है, उसका डेफिनेशन पढ़ेंगे, साथ ही साथ में क्या पर्पज होते हैं वो पढ़ेंगे, कितने प्रकार के होते हैं, टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, और साथ ही साथ में अपन समझेंगे इमेज के द्वारा कि किस प्रकार के रेस्टेंट होते हैं। देखेंगे तब तो मालूम पड़ेगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो के अंदर स्टार्ट करते हैं रेस्टेंट के बारे में। रेस्टेंट वे यांत्रिक एंड सुरक्षात्मक साधन हैं। क्या है? एक मैकेनिकल या एक प्रोटेक्टिव उपकरण या डिवाइस होता है। रेस्टेंट क्या है? एक प्रोटेक्टिव डिवाइस होते हैं जिनका उपयोग मरीज की देखभाल के दौरान इमोबिलाइज करने के लिए, जब व्यक्ति है, जब उनका फिजिकल एग्जामिनेशन होता है या उनकी केयर करनी होती है, उस कंडीशन के अंदर वो ज्यादा उछलता है, कूदता है, मूवमेंट करता है मरीज, तो ऐसी कंडीशन के अंदर उसका उपयोग किया जाता है। चोट लगने पर बचाने के लिए कई प्रकार के रेस्टेंट जिसके अंतर्गत जैसे छोटे बच्चों के अंदर मोस्टली यूज किए जाते हैं या मेंटली इल पर्सन होते हैं उनके अंदर यूज किया जाते हैं। जैसे कहीं रेस्टेंट है, मरीज लेटा हुआ है, कहीं गिरने की संभावना रहती है, या हाथ में कैनुला लगा हुआ है, सुई लगा हुआ है और वो इधर उधर मूवमेंट करेगा तो इसे क्या है कि इंजुरी भी लग सकती है, साथ ही साथ में जो कैनुला है वो बाहर भी निकल सकता है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर रेस्टेंट का यूज किया जाता है। दूसरा है, दूसरे लोगों को मरीज द्वारा चोट पहुँचाने से बचाने के लिए आदि उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु किया जाता है।
Restraint एक ऐसा प्रोटेक्टिव डिवाइस होता है जो किसी भी प्रकार का, जिसके अंतर्गत इमोबिलाइज करने के लिए मूवमेंट हो रहा है उसको रोकने के लिए किया जाता है। मेनली पर्पज ये होता है रेस्ट्रेंट का, ठीक है। अब बात करते हैं, मैं इंग्लिश के अंदर भी आपको बता देता हूं, मैंने इंग्लिश के अंदर भी डेफिनेशन लेके आया हूं यहाँ पे, देखिएगा थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा। Restraint are the protective device, क्या लिखा हुआ है? रेस्ट्रेंट एक प्रोटेक्टिव डिवाइस है बच्चों। बच्चों एग्जाम के अंदर 5 नंबर का समरी के रूप में ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है। साथ ही साथ में किस टाइप का रेस्ट्रेंट होता है, कई ऐसे एग्जाम्पल लिए जाते हैं, कई ऐसे इमेज बता दिया जाता है कि इसको पहचान के बताइएगा कि ये रेस्ट्रेंट किस टाइप का है, किसके अंदर क्या किया जाता है। उस प्रकार से वन वे लाइन के क्वेश्चन भी आते हैं। तो देखिएगा restraint is a protective device होता है use to limit the physical activity, है ना, use to limit the physical activity of the client. एक मरीज के द्वारा जो एक्टिविटीज की जा रही है उसको क्या करना, कम करना, लिमिट में रखना, या इमोबिलाइज या उसको गतिहीन करना एक क्लाइंट या एक्सट्रीमिटीज, है ना। तो इस प्रकार से उनकी जो एक्सट्रीमिटीज है उनको क्या करना, गतिहीन करना। Restraint are used to protect the client, allow for treatment in safe environment and reduce the risk of injury to other. इसके अंदर है कि जब ट्रीटमेंट कर रहे हैं उस कंडीशन के अंदर किसी को चोट नहीं पहुंचाए, साथ ही साथ में अच्छी तरीके से केयर कर सके। जब दवाई चल रही है, कैनुला चल, लगाया जा रहा है, आसानी के साथ में दवाई दी, आसानी से साथ में जाए, कैनुला निकाले नहीं। कोई भी प्रकार की सर्जरी हुई है, टांके लगे हुए हैं, इस कंडीशन में यहाँ पे नोचे नहीं, तो इसके लिए क्या करते हैं, एक प्रोटेक्टिव डिवाइस का यूज किया जाता है और यही प्रोटेक्टिव डिवाइस क्या कहलाता है, रेस्ट्रेंट कहलाता है, बंधन कहलाता है। बच्चों आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, डेफिनेशन को ध्यान में रखना। रेस्ट्रेंट एक ऐसा प्रोटेक्टिव डिवाइस होता है जिसमें किसी भी प्रकार की केयर करते हैं उस कंडीशन के अंदर उनकी बच्चों के अंदर मोस्टली जो एक्सट्रीमिटीज है, हाथ है, पैर है, उसको मूवमेंट नहीं करे, इमोबिलाइज करने के लिए किया जाता है, जिसके अंतर्गत अच्छी तरीके से उसकी केयर है, देखभाल की जा सके। साथ ही साथ में किसी भी प्रकार की कोई भी इंजुरी है उस पर्सन को ना हो या किसी दूसरे पर्सन को इंजुरी नहीं पहुंचाए, इसके लिए क्या किया जाता है, उनको बंधन किया जाता है, उनका रेस्ट्रेंट किया जाता है। अंडरस्टैंड। अब बात करते हैं बच्चों पर्पज के बारे में बात करते हैं कि क्या पर्पज होता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है कि रेस्ट्रेंट है वो क्यों यूज करते हैं, उसका उद्देश्य क्या है, ऐसी क्या नौबत आ जाती है कि मरीज को रेस्ट्रेंट करने की आवश्यकता पड़ जाती है। तो देखिएगा बच्चों, सबसे पहले पर्पस के बारे में बात करें बच्चों, इतनी बातें आपको ध्यान रखना, जैसे हाथ में सुई लगी हुई होती है और बच्चे को बोल दे नहीं ऐसे ही रखना है, वो रख पाएगा? वो कभी नहीं रख पाएगा। वो या ऐसे करेगा, ऐसे करेगा, हाथ फेंकेगा। दूसरा है, कोई भी इस प्रकार से बंधा हुआ है या सुई लगा हुआ है तो वो खींच करके, नोच करके बाहर फेंकने की कोशिश करता है। यदि मैं कहूं कि किसी पर्सन को बोल दें कि ये मूवमेंट नहीं करना है तो वो क्या करेगा, मूवमेंट करेगा। पैरों के अंदर यदि मूवमेंट, घुटना नहीं मोड़ना है तो इस प्रकार से नहीं मोड़े, इसके लिए क्या करें, रेस्टेंट का यूज करेंगे। विभिन्न प्रकार के रेस्टेंट है, अपन आगे अलग अलग प्रकार से पढ़ेंगे। तो देखिएगा पर्पस के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं मरीज का एग्जामिनेशन करते समय और स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करते समय डिजायर्ड एवं प्रॉपर पोजीशन प्रदान करने के लिए रेस्टेंट का यूज किया जाता है कि जब उनका एग्जामिनेशन किया जाता है तो बच्चा क्या है, मूवमेंट ज्यादा न करे, उसका अच्छी तरीके से उसको देखभाल किया जाए। बच्चों आपने देखा होगा कि एक बच्चे को इंजेक्शन लगाते हैं, उस कंडीशन में कितने लोग पकड़ते हैं, दो तीन बच्चे लोग पकड़ते होंगे तब वो इंजेक्शन लगाने देता है, है ना। तो इस प्रकार से जब इंजेक्शन लगाते हैं उस प्रकार से सभी इधर उधर से हाथ पैर है उसको पकड़ते हैं, नहीं पकड़ के रखोगे तो वो इंजेक्शन नहीं लगाने देगा। तो उसी प्रकार के फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, उस कंडीशन के अंदर क्या है, रेस्टेंट का यूज किया जाता है। आवश्यकता अनुसार मरीज को इमोबिलाइज करने हेतु कई ऐसी कंडीशन होती है, जैसे कि आपने देखा होगा कि फ्रैक्चर वाले कंडीशन के अंदर इमोबिलाइज करते हैं, उसका मूवमेंट होता है, उसको रोकने की कोशिश की जाती है, तो इसके अंदर इमोबिलाइज करने के लिए भी रेस्टेंट करते हैं। आप जानते हैं बच्चों, मरीज एक लेटा हुआ है बेड पे और बार बार वो खींचता है, हाथ है, उस प्रकार से कई ऐसे पर्सन जो मेंटली इल पर्सन होते हैं, ओल्ड एज के पर्सन होते हैं, बहुत इरिटेट होते हैं, वो बोलते हैं कि नहीं ये दवाई ववाई मेरे को नहीं चढ़ाना, हम जा रहे हैं। तो इस प्रकार से आप नर्सिंग स्टेशन पे बैठे रहेंगे, मरीज के पास में यदि कोई नहीं है तो वो तोड़ फोड़ करके निकाल देगा। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हाथ में क्या है, एक बैंड बाँध देते हैं, एक रस्सी बाँध देते हैं और उसको पलंग से बाँध देते हैं, ताकि वो इस प्रकार से खिंचेगा तो आएगा नहीं और वो वहां पे रहेगा और आसानी से दवाई चलती रहेगी। तो इस प्रकार से रेस्टेंट का यूज किया जाता है। मरीज के जो हाथ है, पैर है, उसको जो एक्सट्रीमिटीज है उसको इमोबिलाइज करते हैं, लिमिट द एक्टिविटीज करने के लिए किया जाता है। मरीज को चोट लगने, बिस्तर से गिरने आदि से बचाने के लिए किया जाता है। मरीज गिरे नहीं, उस कंडीशन के अंदर भी रेस्टेंट का यूज किया जाता है। मानसिक रोगी से ग्रसित मरीजों के मामले के द्वारा अन्य मरीजों को चोट पहुंचाने के लिए, चोट से पहुंचाने से बचाने के लिए, जो मेंटली इल पर्सन होते हैं, यदि रेस्टेंट नहीं है तो दूसरों को पीटने का, मारने का काम भी कर सकते हैं। ऐसी कंडीशन के अंदर उनको बांध के रखा जाता है।
उसके भी कई प्रकार की गाइडलाइंस होती है, कई प्रकार के इसे प्रिंसिपल्स होते हैं, उसके सिद्धांत होते हैं, उनके बांधने के बहुत तौर तरीके होते हैं। ऐसा नहीं है कि उसको रस्सी से बाँध दिया, नहीं, उसकी भी कुछ गाइडलाइन होती है, प्रोस्पेक्टस होता है बच्चों, इस बात का क्या रखें, ध्यान रखें। तो बच्चों अभी तक आपने क्या पढ़ा, रेस्टेंट है, उसका डेफिनेशन पढ़े, साथ ही साथ में उसके क्या पर्पज होते हैं वो बात किए। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों a types of the restraint. बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया था कि मेरी पेड क्लास ज्वाइन करना है तो बच्चों ये नंबर है nine four seven zero four eight one six eight one, और आप केपी नर्सिंग ऐप को डाउनलोड करें, केपी नर्सिंग ऐप, इसके अंदर क्लास चल रही है बच्चों, वहाँ से आप क्लास कर सकते हैं। अब बात करते हैं बच्चों, हेडिंग डालिएगा types of restraints. Type of restraints जिसके अंदर एक तो है mummy restraint, elbow restraint, knee restraint, claw hitch restraint, jacket restraint. इस प्रकार से बच्चों आपको नाम से ही प्रतीत होता है, आपको नाम से ही प्रतीत होता है। जैसे एल्बो रेस्टेंट है, ये एल्बो है, ये एल्बो इस प्रकार से ये मुड़े नहीं, इसके लिए यहाँ से यहाँ तक रेस्टेंट लगाएँगे। ये है अपने नी रेस्टेंट, घुटना मुड़े नहीं, उसके लिए घुटनों पे लगाएँगे। साथ ही साथ में क्लॉ इस रेस्टेंट जो हाथ पे इस प्रकार से बांधते हैं, बांधने की टेक्निक बताऊँगा अभी। उसके बाद में जैकेट, जैसे जैकेट पहनते हैं, वो जैकेट पहनते हैं, मान लीजिए पर्सन सोया हुआ है और उसके बाद में खड़ा न हो, है ना, खड़ा होगा या बैठेगा तो उस कंडीशन में गिर सकता है, इसलिए जैकेट रेस्टेंट लगाया जाता है। जैसे ही थोड़ा सा ऊपर होगा और वो पलंग के बंधा हुआ रहेगा, वो वापस सोया हुआ ही रहेगा। उसके बाद में मम्मी रेस्टेंट, जो आपको ये इमेज दिख रही है, एक टॉवेल लेते हैं, उस टॉवेल के अंदर एक मुंडी दिखती है और दूसरा सारा पूरा पार्ट्स को क्या कर देते हैं, उसको कवर कर दिया जाता है, तो उसको बोलते हैं मम्मी रेस्टेंट। अब समझ में आ गया कि जो टाइप ऑफ रेस्टेंट है वो नाम के अकॉर्डिंग है। थोड़ा सा आपको मैं बताता हूं, देखिएगा। सबसे पहले हेडिंग डालिएगा मम्मी रेस्टेंट। देखो ये बच्चा है, इस प्रकार से ये आपको दिख रहा है, ये आपको दिखने में भोला भाला बच्चा है परंतु बहुत ही शरारती है, इस बात का ध्यान रखें। देखिएगा इसको किस प्रकार से एक टॉवेल है उसको लपेट दिया है। पहले इस प्रकार से बच्चे को करना है और उसके बाद में उसको लपेट देना है इस प्रकार से। अब इससे क्या होगा कि मान लीजिए कोई भी ट्रीटमेंट है, उसका असेसमेंट है, उनका देखभाल करनी है, तो अभी उसकी एक्सट्रीमिटीज है, जो आ, हाथ है और पैर है, दोनों ही फिक्स हो गया है, कवर हो गया है, अब वो उछल कूद नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो मम्मी रेस्टेंट जिसके अंतर्गत कई बार एग्जाम के अंदर भी आया हुआ है, इमेज दिया है कि ये इमेज दे दिया और उसके बाद में ये किस प्रकार का रेस्टेंट है, अंडरस्टैंड। तो मम्मी रेस्टेंट के अंदर आपको क्या ध्यान रखना है, हेडिंग डालिएगा मम्मी Restraint, इसके अंदर देखिएगा, इस प्रकार के बंधन का उपयोग प्राय छोटे बच्चों में किया जाता है। जब किसी नर्सिंग प्रक्रिया के दौरान हाथ, बच्चे के हाथ पैरों द्वारा इससे बांधा, बाधा उत्पन्न करने का खतरा हो, तब इस प्रकार के बंधन का उपयोग किया जाता है। इसके द्वारा बच्चे के हाथ पैरों की गति को प्रतिबंधित कर दिया जाता है। जैसे बच्चे के शरीर के चारों तरफ हाथ और पैरों सहित तौलिया या चादर लपेट देना। जब गर्दन, हेड और फेस पर कोई नर्सिंग प्रक्रिया की जाती है, तब इस प्रकार के बंधन का उपयोग किया जाता है। बच्चों, इसके अंदर एक बात आपको यह ध्यान रखना है कि मम्मी Restraint जब कौन कौन सा, जब नेक है, हेड है और फेस पर कोई भी नर्सिंग प्रक्रिया करते हैं, नर्सिंग केयर किया जाता है, उनकी देखभाल की जाती है, तो उस कंडीशन के अंदर हाथ पैर इधर उधर न फेंके और उस प्रकार से न नोचे, तो ऐसी कंडीशन के अंदर आ, क्या करते हैं, मम्मी Restraint यूज किया जाता है। मम्मी Restraint के अंदर एक तौलिया लिया जाता है और उसको मुंडी या यहाँ गर्दन से नीचे नीचे की तरफ से पूरा पूरा क्या कर दिया जाता है, कवर कर दिया जाता है। जब फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी मम्मी Restraint का यूज किया जाता है। ठीक है, अब इसमें कोई रटने की कोई बात नहीं है। देखो यहाँ पे बच्चा अपना आराम से लेटा हुआ है और फिजिकल एग्जामिनेशन है या कुछ यहाँ पे केयर किया है, कोई टांके लगे हुए हैं, कोई रेसेज है तो उसको नोचे नहीं, उसके लिए ट्रीटमेंट चल रहा है और मरीज को पूरा क्या करते हैं, तौलिया से लपेट देते हैं। और mummy restraint mostly use in the children, ध्यान रखना है। क्वेश्चन आता है कि बच्चों के अंदर मोस्टली कौन सा Restraint यूज किया जाता है, या हेड है, नेक है और फेस का जो फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं या नर्सिंग केयर की जाती है तो उस कंडीशन में कौन सा Restraint यूज करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं एल्बो, यहाँ पे ये एल्बो वाला, इस प्रकार के बंधन का उद्देश्य मरीज के हाथ को कोहनी पर से मोड़ने से रोकने के लिए किया जाता है, ताकि उसके हाथ प्रक्रिया किए जाने वाले स्थान आईवी कैनुला, नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब आदि तक नहीं पहुंच पाए। इस प्रकार के बंधन का निर्माण करने के लिए एक्जिला से लेकर ब्रिस्ट तक पर्याप्त लंबाई का कपड़ा लिया जाता है, जिस पर वर्टिकल लकड़ी की स्ट्रिप लगा दी जाती है। ये स्ट्रिप कोहनी के मुड़ाव को रोकती है। बच्चों, इसके अंदर क्या करते हैं कि आपने देखा होगा कि हाथ है, हाथ मोस्टली जैसे यहाँ पे एक कैनुला लगा हुआ रहता है मोस्टली, कभी कभार जैसे कहीं नहीं लगता है तो यहाँ पे नस के अंदर लगाते हैं।
वो मुड़े नहीं उसके लिए। साथ ही साथ में मान लीजिए ये हाथ है, इसमें कैनुला लगा हुआ है, तो तुरंत बच्चा क्या करेगा, इसे नोच लेगा, कोई भी आईवी फ्लूइड है उसको निकाल करके फेंक देगा। तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या करते हैं, उसको हाथ को बांध देते हैं। साथ ही साथ में ट्यूब लगा हुआ है नाक के अंदर, जैसे ही दिक्कत होता है ऐसी कंडीशन में तुरंत खींच के निकाल करके फेंक देगा, है ना। तो इस प्रकार से जो नर्सिंग प्रक्रिया करते हैं जिसके अंतर्गत बाधा उत्पन्न होती है, तो उसको रोकने के लिए क्या करते हैं, एल्बो रेस्टेंट का यूज किया जाता है। इसके अंदर एक पर्याप्त मात्रा के अंदर एक कपड़ा लिया जाता है, जिसको यहाँ एक्जिला से लेकर के वृष्ट, ये वाला वृष्ट वाला, ये वाला वृष्ट वाला पोर्शन है, और ये है एल्बो, और यहाँ ये है एक्जिला। तो इस प्रकार से यहाँ से यहाँ इस प्रकार से कपड़ा लेते हैं। एक वर्टिकल पोर्शन में, मतलब सीधी पोर्शन के अंदर एक स्ट्रिप है या लकड़ी का कुछ पार्ट रखते हैं और उसके बाद में क्या करते हैं, उनको बांध देते हैं। देखिएगा बच्चों, इमेज के अंदर मैं आपको दिखाता हूं, यही है। ये बच्चों देखो, बच्चा आराम से लेटा हुआ है और ये एल्बो रेस्टेंट है, ये यहाँ पे पूरा प्रॉपर रूप से लगा दिया है ताकि क्या है कि उसका मूवमेंट नहीं हो। नेक्स्ट बात करते हैं एल्बो के बाद में, नेक्स्ट है नी रेस्टेंट। इस प्रकार के बंधन का उपयोग टांगों को घुटनों पर से मोड़ने के लिए, रोकने के लिए किया जाता है। घुटना बंधन कोनी बंधन की तरह ही बनाया जाता है, जिसे जांघ से लेकर पैर तक बांधा जाता है। इसमें तो भी नी जॉइंट है, मैंने यदि दिया हुआ होगा तो यहाँ पे होगा। अच्छा वो नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, जांघ वाला नहीं है, रह गया पीछे, कोई दिक्कत नहीं। तो वो घुटना वाले, घुटना है ना, घुटनों पे इस पर जैसे एल्बो पे बांधा है ना, वैसे का वैसा उस पे भी होता है। नेक्स्ट है claw hitch restraint, claw hitch restraint. इस प्रकार के बंधन का उपयोग मरीज के हाथ और टांगों की गति को प्रतिबंधित करने के लिए किया जाता है। To limit the activities of the extremities. इस प्रकार के मुलायम कपड़े अथवा पर्याप्त लंबाई के गोज का उपयोग किया जाता है। इस मुलायम कपड़े या गोज का एक लूप सा बना लिया जाता है। जिस हाथ या टांग की गति को प्रतिबिंबित करना है उसमें वृष्ट या एंकल पर पर्याप्त मात्रा में कॉटन के पेड़ लगा दिए जाते हैं। तत्पश्चात मुलायम कपड़े या गोज से निर्मित लूप को कलाई या टखने में डाल दिया जाता है। बंधन कपड़े या गोज से निर्मित एक दूसरे सिरे को मरीज के पलंग से बांध दिया जाता है। बंधन अधिक टाइट नहीं होना चाहिए, लेकिन इतना ढीला भी नहीं होना चाहिए कि मरीज इससे अपने हाथ या टांग को स्वतंत्र कर सके, स्वतंत्र कर सके। अब देखिएगा क्लॉ हिच Restraint, जिसके अंतर्गत एक्सट्रीमिटीज को मूवमेंट करने से रोकना। जैसे कि मैं कहूं कि इसके अंदर क्या किया जाता है, एक पहले कपड़ा लिया जाता है, उस जगह पे जहां पे कर लगाना होता है, मुलायम सॉफ्ट कपड़े हैं, उसको क्या करते हैं वहां पे लपेट दिया जाता है। उसके बाद में जिसका Restraint बनाएंगे उसको क्या करते हैं, एक लूप बनाते हैं और इस प्रकार से गांठ लगाते हैं ताकि मरीज को पूरा अंदर धसे नहीं और न टाइट हो न लूज हो, है ना। इस प्रकार से क्या करते हैं, एक लूप का फॉर्मेशन किया जाता है और वो बांधा जाता है। एक सिरे को क्या है, पलंग से बांध देते हैं। तो इसके अंदर बच्चों यही बताया गया है, इमेज के अंदर आपको ये दिखने को मिल रहा होगा। इससे भी और क्लियर देखने के लिए मैं आपको एक कलरफुल दिखाता हूं। देखिएगा बच्चों, यहाँ पे थोड़ा सा दिखाया हुआ है, ये इस प्रकार से बांधते हैं। देखो क्लॉ हिस, ये बच्चों आपको दिख रहा होगा, ये, ये इस प्रकार से बांधते हैं। ये इसको जो है ना, ये, ये इसको आप हाथ मान लेना। अब देखो इसको कैसे बांधते हैं, इसको थोड़ा सा बांधने की ट्राई करना, बन जाएगा। देखो ये सिरा कहां से आया हुआ है, ये ऐसे करके इस प्रकार से बाहर होकर के एक ऊपर है एक नीचे है। देखो सबसे पहले इस प्रकार से hang rope from the support, है ना, इस प्रकार से ये इस प्रकार से करना है। फिर इस प्रकार से ये वाला पोर्शन है उसको क्या करना है, ऐसे करना है, इस प्रकार से ऐसे यहां तक आ गया, फिर ऐसे मोड़ देना है और उसके बाद में क्या करना है, ये इस प्रकार से कर देना है और लास्ट में आपका इसके बाद में क्या है, ये इस प्रकार से हो जाएगा। थोड़ा ना थोड़ा सा टाइट करना है। तो यही है बच्चों क्लॉ हिच Restraint है। इस प्रकार से आप बांधते हैं। ट्राई करना, कोई रस्सी लेकर के ट्राई करना, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। इसके नीचे क्या रखते हैं, एक कपड़ा लेते हैं और मुलायम सॉफ्ट कपड़ा है उसको आप पहले लपेट देते हैं ताकि यहाँ पे कोई है इंजुरी है उसको ना हो। अब ये ज्यादा ऐसा नहीं कि टाइट भी कर दें, लूज रखना है, ये आसानी से खुल भी जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, गांठ वांठ लगाने की इसमें जरूरत नहीं होती है। तो यही है बच्चों क्लॉ हिच Restraint. नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं जैकेट Restraint, जिसके अंदर आपको इमेज के अंदर भी दिख रहा है कि एक बच्चा है और उसको जैकेट बनाया हुआ है और उसके बाद में देखो यहाँ पे क्या है, ये, ये पलंग से बांध दिया जाता है। इस प्रकार के बंधन का उपयोग मरीज को लेटी हुई अवस्था से बैठी हुई अवस्था में आने से रोकने के लिए या बैठी हुई अवस्था से खड़ी अवस्था में आने से रोकने के लिए किया जाता है। इस प्रकार के बंधन के लिए मरीज का जैकेट पहना दी जाती है जिसके फीते पीछे की ओर बंधे होते हैं ताकि मरीज के हाथ वहाँ तक पहुँच नहीं पाए। जब जैकेट की लंबी स्ट्रैप को पलंग से मरीज की लेटी हुई अवस्था में बनाए रखने के लिए कुर्सी के किसी भाग से जब मरीज को बैठी हुई अवस्था में रखना हो तो बाँध दिया जाता है। बच्चों आपने देखा होगा कि जैकेट रेस्टेंट ऐसी कंडीशन के अंदर लगाया जाता है जिसके अंतर्गत जैकेट रेस्टेंट के अंदर मरीज को क्या पहना दिया जाता है, जैकेट पहना दिया जाता है। और उस कंडीशन के अंदर मान लीजिए मरीज लेटा हुआ है, उसको लेटने देना है, वो बार बार खड़ा होता है, बैठता है, तो जैसे ही खड़ा होगा तो उससे पलंग से रस्सी बंधी हुई होती है और वो खड़ा नहीं हो पाएगा या सॉरी नहीं बैठ नहीं पाएगा। और यदि मान लीजिए मरीज बैठा हुआ है, वो बार बार खड़े होने की कोशिश करता है, तो इस प्रकार से बैठी हुई अवस्था के अंदर रेस्टेंट पहना, जो जैकेट है वो पहना करके पलंग से बाँध दिया जाता है। जैसे ही खड़े होने की कोशिश करेंगे और वो क्या है रस्सी खींच करके वापस उनको बोलेंगे नहीं बैठे रहो। तो इस प्रकार से रेस्टेंट का उपयोग किया जाता है। जब मरीज लेटा हुआ है बैठने की कोशिश करता है, बैठा हुआ है वो खड़ा होने की कोशिश करना है, अननेसेसरी होती है, मोस्टली जो बच्चों के अंदर देखने को मिलता है, तो इस प्रकार के रेस्टेंट का यूज किया जाता है। बच्चों आपको ध्यान में रखना है। तो ये तो था अपने रेस्टेंट के बारे में बात। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे एक रेस्टेंट और आया है, मिटन या फिंगर रेस्टेंट। मिटन या फिंगर रेस्टेंट जो आपको बच्चों सबसे पहले इमेज के अंदर देखिएगा, जिसे आपको आसानी के साथ में समझ में आएगा। मिटन रेस्टेंट जिसके अंतर्गत हाथ है, जो या मिटन रेस्टेंट या फिंगर रेस्टेंट बोलते हैं, जिसके अंदर आपको बच्चों ये देखने को मिल रहा है कि पूरा हाथ को क्या कर दिया है, कवर कर दिया है। अब वो फिंगर है वो इस प्रकार से इधर उधर नहीं कर पाएगा। इस प्रकार से बच्चों ये मिटन रेस्टेंट के अंदर आता है। अलग अलग प्रकार के इमेज है जो मैंने आपको दिखाया हूं, ये है मिटन रेस्टेंट। अब अपने मिटन रेस्टेंट के अंदर डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं। देखिएगा, mitten mittens are used for the infant to prevent self injury by the hand in case of the burn, facial injury या operation, eczema of the face या body. It is the very very important. Mitten restraint use किसके लिए करते हैं? मोस्टली बच्चों बच्चों के अंदर करते हैं। और क्यों करते हैं? To prevent the self injury. जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि बच्चे हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी फेशियल सर्जरी हुआ है या कोई भी एक्जिमा है, कुछ रेसेज है, साथ ही साथ में कोई बर्न वाली कंडीशन है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या है वो और नोचने की कोशिश करेंगे। तो ऐसी कंडीशन के अंदर किस प्रकार के रेस्टेंट का यूज किया जाता है? मिटन्स रेस्टेंट का यूज किया जाता है। Mitten can be made wrapping the children child's hand in gauze या with a little bag putting over the baby hand and tie it on the wrist. इसके अंदर ये बताया गया है कि पहले गोज लेना है और उसके बाद में क्या करना है, उसको लपेट देना है और लपेटने के बाद में यहाँ पे वृष्ट वाले पोर्शन पे क्या कर देते हैं, टाई कर दिया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से गोज है या कपड़ा है उसे क्या कर देते हैं, उसको लपेट देते हैं। लपेटने के बाद में यहाँ पे टाई कर दिया जाता है। तो फेशियल है, फेशियल इंजरी है, बर्न है या कोई भी प्रकार की सर्जरी हुई है तो वो नोचेगा नहीं आसानी के साथ में, जहाँ टांके वांके लगे हुए हैं तो उसको दिक्कत नहीं होगा, नहीं तो बच्चे क्या नोच लेते हैं। तो ये मिटन रेस्टोरेंट का यूज किया जाता है। अंडरस्टैंड। अब बात करते हैं लास्ट में स्प्लिंट। स्प्लिंट जैसे आपने देखा होगा बच्चों, जब हड्डी टूट जाती है, जब हड्डी टूट जाती है और वो बाहर वाली स्किन है वो नहीं टूटती है, ऐसी कंडीशन के अंदर जब हड्डी टूटी हुई है तो मरीज को हॉस्पिटल तक लाएँगे तो लाएँगे तो अंदर जो इंटरनल इंजरी होने की संभावना रहती है सेल टिश्यू के अंदर, तो ऐसी कंडीशन के अंदर मान लीजिए ये हाथ की हड्डी टूटी हुई है तो यहाँ से यहाँ तक एक क्या करते हैं, बाँस की खपसी लेते हैं या अम्ब्रेला का जो वो ले लेते हैं अपने पूरा रॉड उससे है, या किसी भी प्रकार का कोई भी इस प्रकार से मिलता है, जैसे कार्टून है और उसका क्या है कि वो, वो अपना ले लिया, कुछ पार्ट्स ले लिया और उसके बाद में उसको बाँध दिया सपोर्ट के रूप में। तो स्प्लिंट क्या है, शरीर के किसी विशिष्ट भाग को आवश्यकता अनुसार सहारा प्रदान करने के लिए या गतिहीन करने के लिए स्प्लिंट का उपयोग किया जाता है। स्प्लिंट का उपयोग किया जाता है। पर्पज क्या है, क्यों करते हैं? शरीर के किसी भाग को गतिहीन करने के लिए, शरीर के किसी भाग को सपोर्ट देने के लिए, फ्रैक्चर हुए को प्राथमिक उपचार देने के लिए, ट्रैक्शन लगाने के लिए, डिफॉर्मिटीज की रोकथाम के लिए, डिफॉर्मिटीज को दूर करने के लिए। देखो बच्चों, यहाँ पे दिखाया गया है स्प्लिंट के बारे में। स्प्लिंट जिसके अंतर्गत ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है स्प्लिंट, ये देखो है यहाँ पे हाथ को पूरा सपोर्ट किया हुआ है। दूसरा ये भी स्प्लिंट है, यहाँ पे भी इस पे भी स्प्लिंट लगाया हुआ है, सपोर्ट के लिए किया जाता है। और जैसे फ्रैक्चर कंडीशन, फ्रैक्चर वाला मरीज होता है तो उसको फर्स्ट एड के लिए, फ्रैक्चर के अंदर फर्स्ट एड में यही प्रायोरिटी रहती है कि इमोबिलाइज the affected part, जो पार्ट अफेक्टेड हुआ है उसको इमोबिलाइज रखना है, मतलब ज्यादा मूवमेंट नहीं करवाना है, नहीं तो अंदर की सेल टिश्यू है उसके अंदर क्या है, इंजुरी होने की संभावना हो सकती है। तो ये क्या करते हैं, एक बाँस की खपसी लेते हैं और उसको क्या कर देते हैं, उसको सपोर्ट में रखते हैं और उसके बाद में जो बैंडेज है उसको लपेट देते हैं, ठीक है। तो यही बच्चों क्या है, स्प्लिंट है। इस प्रकार से वेरियस टाइप के स्प्लिंट होते हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। जैसे ये वाला अंगुलियाँ हैं तो इसको सपोर्ट करने के लिए ये क्या करते हैं, इस प्रकार से क्रेप बैंडेज जैसी और टाइट बैंडेज आती है उससे सपोर्ट करते हैं। या जैसे हाथ है, अंगुलियाँ हैं, ये अंगुली है, इस प्रकार से मूवमेंट नहीं करवाना है और ये फ्रैक्चर हो गई है तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक लकड़ी की जैसे अपने आइसक्रीम खाते हैं वो स्ट्रिप आती है ना, वैसी वैसी यहाँ पे रख देते हैं। उसके बाद में उसके बाद कॉटन रख देते हैं और उसके ऊपर क्या करते हैं, माइक्रोपोल से उसको जोड़ देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये अलग-अलग प्रकार के स्प्लिंट है। साथ ही साथ में एक बच्चों आपको इमेज और दिख रहा होगा जिसको स्लिंग बोलते हैं। हेडिंग डालिएगा स्लिंग के बारे में, स्प्लिंट के बारे में। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है स्लिंग, स्लिंग। जैसे मान लीजिए ये हड्डी टूटी है, इसको तो स्प्लिंट लगा दिया या कुछ ऑपरेशन कर दिया, और जैसे इसमें हाथ नीचे लटकेगा तो इस प्रकार से सूजन, स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन होने की संभावना रहती है। तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं कि एक गले में से एक कपड़ा है या दुपट्टा है या बने बनाए रेडीमेड जो मार्केट के अंदर स्लिंग मिलता है उसको क्या कर देते हैं, यहाँ से बाँध देते हैं और फिर बाद में क्या करते हैं, इस प्रकार से मरीज घूमते रहते नहीं है हॉस्पिटल में, स्लिंग लगा देते हैं। तो यही होता है कि एक तो प्रोटेक्शन हुआ, एक झटके के साथ में कहीं इंजुरी होने की संभावना नहीं रही, साथ ही साथ में लोअर पार्ट में रहेगा तो क्या होगा, यहाँ पे सूजन आने की संभावना रहेगी। तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, स्लिंग का यूज किया जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है कोई कपड़ा है, उसे अपने पूरा हाथ का प्रोटेक्शन किया हुआ है। साथ ही साथ में एक बैग टाइप का आता है बच्चों, है ना, ये जो एल्बो वाला है ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा यहाँ का पार्ट को सपोर्ट करने के लिए स्लिंग आता है। एक बैग जैसी स्ट्रक्चर के अंदर देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से बच्चों ये जो स्लिंग है उस क्या होता है, या स्प्लिंट क्या होती है, या रेस्टेंट क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, सभी प्रकार की तमाम प्रकार की जो जानकारी है, जो बेसिक जानकारी है, मैंने आपको इमेज के द्वारा और आपको एक्सप्लेन करके बताया, ठीक है। तो आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही। इस प्रकार से आपको कई प्रकार के वीडियो है जो एप्लीकेशन के ऊपर मिलेगा, तो वहाँ से आप क्लास कर सकते हैं और बेटर तरीके से आप अपनी पढ़ाई घर बैठे कर सकते हैं, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।